Hello everyone and welcome to Mint Talk India. आज के इस वीडियो में हम आपके NCERT class 2 English के टेक्स्ट बुक मैरीगोल्ड का यूनिट नंबर 8 का लेसन the Mumbai musicians के क्वेश्चन आंसर्स को सॉल्व करने वाले हैं। यह है पार्ट 2 वीडियो। पार्ट 1 वीडियो में हमने इसी लेसन को बहुत सारे पिक्चर्स के साथ और वर्ड मीनिंग के साथ अच्छे से आपको हिंदी और इंग्लिश में समझाया है। अगर आपने अभी तक उसे नहीं देखा तो उसका लिंक आपको इसी वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। So let's start. Question number 1, reading is fun. Why did the farmer tell Gopu to see the world? Farmer ने, किसान ने गोपू the donkey को ऐसा क्यों बोला था कि तुम जाओ और दुनिया देखो? Answer, the farmer told Gopu to see the world because he had become old and couldn't carry load anywhere. Couldn't का मतलब could not. Farmer ने, किसान ने गोपू को दुनिया देख के आने को इसलिए बोला था क्योंकि वो बहुत बूढ़ा हो गया था और बूढ़ा होने के कारण, टायर्ड हो जाने के कारण वो और ज्यादा भार नहीं उठा सकता था। Question 2, why did Gopu, Dopu and Fari want to go to Mumbai? Gopu, Dopu और फरी मुंबई क्यों जाना चाहते थे? Gopu, Dopu and Fari wanted to go to Mumbai to become musicians. ये तीनों मुंबई म्यूजिशियंस बनना जाना चाहते थे। जब भी आप किसी का नाम लिखेंगे like Gopu, G for Gopu, D for Dopu, F for Fari, M for Mumbai, तो ये सारे वर्ड्स के स्टार्टिंग कैपिटल लेटर से होंगे। Question 3, why did the people in the house run away? घर के सभी लोग क्यों भाग गए थे? Answer, the people in the house ran away because they all thought that ghosts had come to scare them. घर के सभी लोगों को ये लग रहा था कि भूत आ गए हैं उन्हें डराने के लिए, इसीलिए सभी लोग भाग गए थे। Now let's talk. If you were to join the animal band, suppose आप भी एनिमल्स के साउंड बना के एक बैंड तैयार करें। बैंड क्या होता है? बहुत सारे लोग एक साथ मिलकर जब गाना बजाना करते हैं तो हम उसे बैंड बोलते हैं। तो एनिमल बैंड का मतलब बहुत सारे डिफरेंट डिफरेंट एनिमल्स का साउंड वाला बैंड। तो उस समय which animal would you want to be? आप कौन से एनिमल बनना चाहेंगे?
Create the sound of that animal. उस एनिमल का साउंड थोड़ा निकाल के बताइए। तो get together with your friends as a group, create the sound of animal each one of you wants to be. और आप अपने सभी फ्रेंड्स के साथ मिलकर उन सभी एनिमल्स का साउंड निकालिए जिनको आप बैंड में शामिल करना चाहते हैं। तो जैसे टाइगर करता है रोर, मंकी का साउंड होता है चैटर चैटर चैटर, डक बोलता है क्वैक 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 क्वैक। वैसे ही हमने अपने बचपन की rhyme the ducks in the farm say quack quack, the horse in the farm say ने ने, ऐसे करके हमने बहुत सारे एनिमल्स के साउंड सीखे हैं। तो आप उस राइम को थोड़ा याद कीजिए और इस तरीके से अपने एनिमल बैंड को बनाइए। Then the next question, the donkey saw a ball of fur and it was a cat. बिल्ली जो है जब वो रास्ते पे सोई रहती है, एक छोटे से रुई का गेंद लगती है, ball of fur. If you were to see a big ball of fur, तो इस तरीके से एक फर जैसा नरम नरम गद्देदार बालों से भरा हुआ कोई चीज अगर आप देखेंगे जो बहुत ही बड़ा होगा, अगर रास्ते पे ऐसे दिख जाए तो वो क्या हो सकती है? What could that be? So that could be a rabbit. जो खरगोश होता है वो भी बिल्ली से थोड़ी बड़ी होती है और बहुत फरी होती है। इसके शरीर पे बहुत नरम नरम मुलायम मुलायम बाल होते हैं। So if I were to see a big ball of fur, then it could be a rabbit. Next question is, let's sort out these words. आपके पास दो बैग यहाँ पे दिए हुए हैं और हमें क्या करना है? Pick the words from the bags and put them on the right shelf. हमें इन शेल्फ्स पे उन वर्ड्स को डालना है। One has been done for you. Say the word aloud. So here we have to say these words aloud. और जब हम इन वर्ड्स को अलग अलग जोर जोर से बोलेंगे तो हमें थोड़ा अलग अलग अंतर पता चलेगा। जैसे कुछ वर्ड जो है उनमें शॉर्ट ई साउंड होता है, शॉर्ट ई वर्ड्स, जैसे लेग, LEG, leg, इसमें ई का जो साउंड है वो शॉर्ट है, छोटा हम बोलते हैं लेग, हम उसको लेग ऐसे नहीं बोलते ना। उसी तरह शॉर्ट I word, मतलब आई का जो साउंड होगा वो छोटा साउंड होगा। PIG pig, हम उसको PIG pig ऐसे नहीं बोलते, पिग बोलते हैं। तो इसीलिए आई का जो साउंड है वो शॉर्ट हुआ। लॉन्ग साउंड क्या होता है एक बार देख लेते हैं। लॉन्ग I word जैसे SMILE, smile. हम जब भी ये वर्ड बोलते हैं हम बोलते हैं स्माइल प्लीज।
हम इस वर्ड को स्मेल नहीं बोलते, स्मेल नहीं बोलते जी, बिल्कुल पिग की तरह पिग स्मेल नहीं बोलते, हम बोलते हैं स्माइल। तो हम आई को लॉन्ग वे में बोल रहे हैं ना, उसी तरीके से जब हम लॉन्ग ई वर्ड बोलते हैं तो उसमें डबल ई हमें नजर आता है। DEEP, deep. The drawing is very, drawing नहीं, the river is very deep. हम ई का जो साउंड है वो थोड़ा लंबा खींचते हैं, लेग की तरह डिप नहीं बोलते, DEEP deep बोलते हैं। तो इसी तरीके से हमें यहां से वर्ड्स पिकअप करने हैं। तो सबसे पहले शॉर्ट ई वर्ड, यहां पे पहला वर्ड दिया है लेग। तो लेग के अलावा नेस्ट, बेल, वेल, ये तीनों वर्ड शॉर्ट ई वर्ड्स हैं। अब हम शॉर्ट I words छांटेंगे। एक पिग है, पिग के अलावा यहाँ पे LIP lip, short I word. इसके अलावा HILL hill and fish, ये तीनों शॉर्ट I words हैं। आप डाइस नहीं चूज कर सकते क्योंकि डाइस लॉन्ग I sound करता है। डाइस हम इसको बोलते हैं, डाइस लंबा साउंड करते हैं। उसके बाद हम लॉन्ग ई वर्ड्स को देखते हैं, जैसे डीप। डीप के अलावा street, STREET street, SEED seed, TREE tree और MEAL meal. These are long E words. इसके बाद हम शॉर्ट I word देखते हैं, जैसे PIG pig. PIG pig के अलावा LIP lip, HILL hill and then FISH fish, ये तीनों वर्ड शॉर्ट I words हैं। और उसके बाद हम लास्ट में देखेंगे लॉन्ग I word, जैसे स्माइल। स्माइल के अलावा LINE line, DICE dice, KITE kite, ये तीनों लॉन्ग I words हैं। So we will write kite, dice and lion in this column. Then your next question is, do you play any musical instrument? क्या आप भी कोई म्यूजिकल इंस्ट्रूमेंट बजाते हैं? तो आपको उसका नाम लिखना है। जैसे मैंने यहाँ पे लिखा है yes I play the drum. और अगर आप कोई म्यूजिकल इंस्ट्रूमेंट नहीं बजाते तो आपको क्या कोई इंस्ट्रूमेंट सीखने की इच्छा है? Which instrument do you want to learn? क्या आप कोई म्यूजिकल इंस्ट्रूमेंट सीखना चाहेंगे और वो क्या होगी? I would like to play the piano. Then add the words from the opposite gender in the given sentences. हमें ये जो वर्ड्स रेड कलर में दिया हुआ है इनका ऑपोजिट जेंडर लिखना है फिल इन the blanks में। जैसे अंजू's मदर एंड मदर का ऑपोजिट जेंडर है father. Mother and father came to the school. Then the next one is my uncle and dash came to visit us on Monday. Uncle and aunt. The lion and lioness looked lovingly at their cubs. The king and queen sat on beautiful thrones. Thrones मतलब सिंहासन. The man is running and the woman is walking. My grandfather and grandmother went to the market. उसके बाद है एक फन गेम आपके लिए। You have to choose any 9 words from the given list and fill in the box here. और उसके बाद आपके टीचर्स वन बाय वन इन सभी वर्ड्स को कॉल आउट करेंगे और अगर आपके लिस्ट में, आपके बॉक्स में वो सभी वर्ड्स हैं, आपको एक एक करके क्रॉस करना है और जिसको सबसे पहले सारे वर्ड्स क्रॉस हो जाएंगे वो बिंगो चिल्लाएगा और वो विनर हो जाएगा। So this game you can play with your friends. Then you have to learn about many musical instrument और उन्हें कैसे बजाया जाता है। In what way are these musical instruments different? Different इसी तरह है क्योंकि इन्हें बजाने का तरीका अलग है। You have to put them into the 3 groups based on how they are played. तो जैसे यहाँ पे तबला है, तबले को हम अपने उंगलियों से ऊपर बजाते हैं।
सितार को कैसे बजाते हैं? इसके यहाँ पे स्ट्रिंग्स लगे हुए हैं, तार लगे हुए हैं। इन तार को हम जब हिलाते हैं तब साउंड आती है। हम शहनाई या फिर ये फ्लूट कैसे बजाते हैं, बंसी, इन्हें हम फूंक मार के बजाते हैं। So depending on the three types we have given the list here. Instruments that we play with our fingers, हम अपने उंगलियों से टैप करके तबला बजाते हैं, डफली बजाते हैं। हम अपने उंगलियों से टैप करके यहाँ पे ऊपर तबला बजाते हैं, डफली बजाते हैं और ढोलक बजाते हैं। उसके बाद है कुछ स्ट्रिंग इंस्ट्रूमेंट्स। स्ट्रिंग का मतलब ऐसे इंस्ट्रूमेंट जिनमें तार लगे हुए हैं, इन तारों को हम स्ट्रिंग्स बोलते हैं। तो जैसे गिटार, सितार, इकतारा, वायोलिन, इन सब में तार लगे हैं। So these four are string instruments. और हम इन्हें कैसे बजाते हैं? स्ट्रिंग को हिला के, अपने हाथों से हिलाते हैं और फिर आवाज आती है। And then there are instruments that you blow into, जिसमें हम हवा फूंक मारते हैं और तब वो साउंड निकालते हैं। जैसे ये शहनाई हम यहाँ से फूंक मारते हैं। ये है फ्लूट, बंसी, हम यहाँ से फूंक मारते हैं और तभी खूबसूरत आवाज निकलती है। उसके बाद आपके टेक्स्ट बुक में है पिक्चर ऑफ जल तरंग। जल तरंग दो शब्दों से बना है, जल और तरंग। जल का मतलब वाटर, तरंग मतलब तरंग, ऐसे म्यूजिकल वेव। तो जैसे ये बच्चा यहाँ पे क्या बजा रहा है, कटोरी में उसने पानी भर के रखा हुआ है और ये पानी जब हम ऐसे स्टिक से टैप करते हैं कटोरियों में तब सुंदर सी आवाज आती है। तो आपके लिए ये एक एक्टिविटी है। आपको अपने घर पे इस तरीके के कटोरियों में पानी भरना है। पानी का डिफरेंस क्या है, किसी में कम पानी, किसी में ज्यादा पानी, और फिर पेंसिल से उन्हें स्ट्रोक करके, स्ट्राइक करके देखना है कि कैसे म्यूजिकल साउंड्स निकलते हैं। उसके बाद है आपके लिए टेक्स्ट बुक में question, the word Jal Tarang is made up of two words. जल मतलब वाटर, तरंग मतलब music. Now make new words by joining these words which are given here. तो सबसे पहले हमारे पास न्यूज प्लस पेपर बन गया newspaper. Similarly school plus bag बन गया school bag. Tooth plus paste बन गया toothpaste. Neck plus lace Neck plus lace बन गया नेकलेस। उसके बाद सम प्लस वन बन गया समवन। बाथ प्लस रूम क्या होता है? बाथरूम। उसके बाद टाइम प्लस टेबल होता है time table. Then foot plus ball क्या बन गया? फुटबॉल। लास्ट में कार प्लस पेट क्या बन गया? कारपेट। उसके बाद लास्ट में है कर्सिव राइटिंग प्रैक्टिस आपके लिए। यहां पे लिखा है get up early in the morning. G का capital letter like this, GET get, UP up, EARLY early, IN in, THE the, MORNING morning. So like this you will complete all the cursive writing practice. और ये था आपके टेक्स्ट बुक का last question and the end of the chapter. अगर आपको कोई चीज समझ में नहीं आई या फिर डाउट है, आप मुझे कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं। हम मिलेंगे बहुत ही जल्दी हमारे यूनिट 9 पोएम के साथ। तब तक के लिए thank you very much and God bless you all.
Thanks for watching and do like, share, subscribe our channel Mint Talk India for more upcoming videos.